कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं station master K R Saini K R education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में अपन यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आपके group d के अंदर जो पोस्ट है points man की, उसके Duty Roster के ऊपर अपने यहाँ पे कंप्लीटली बात करेंगे। यहाँ पे अपन ये जानेंगे कि कब जो है points man की जो duty होती है उसको पर वीक 48 आवर्स की duty करनी होती है, कब उसको 60 आवर्स की duty करनी होती है और कब जो है उसको 72 आवर्स की duty करनी होती है। इसके बाद बात करेंगे अपन दोस्तों कि points man जो होता है वो 12 घंटे वाले Duty Roster में होने के बावजूद भी over time कैसे कमा सकता है, इन सब पे अपन डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों, जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए। और दोस्तों, वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखना, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन बना हुआ है आप सभी लोगों में और बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आ रखे थे कि सर duty 60 घंटे कब करनी है, 72 घंटे कब करनी है और ये जो है 48 आवर्स कब करनी है। तो देखिए, सबसे पहले ये जो फोटो है इसमें आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये मैं खड़ा हूँ और ये दो points man है, इसमें से एक फीमेल points man है और ये जो है लोको पायलट है। यहाँ पे हम क्रैंक हैंडल का काम करने गए थे और points man जो होते हैं एक तरह से आप स्टेशन मास्टर का राइट हैंड इनको मान सकते हो, क्योंकि दोस्तों स्टेशन मास्टर और points man की जो duty होती है वो हमेशा साथ साथ होती है। यही कारण होता है कि जो points man होता है उसको स्टेशन मास्टर की जो duty होती है उसका सारा नॉलेज होता है और बाद में यही जो है points man यहाँ पे स्टेशन मास्टर बनते हैं, गुड्स गार्ड बनते हैं या फिर टी सी टी टी बनते हैं। क्योंकि दोस्तों एल डी सी का जो एग्जाम के थ्रू यहाँ पे स्टेशन मास्टर, गार्ड और टी सी टी टी बनते हैं, वो उनमें ओनली points man ही फॉर्म भर सकते हैं और इन्हीं को जो है यहाँ पे पूरा फायदा होता है। तो एक तरह से आप ये भी मान सकते हो कि पॉइंट्स group d के अंदर अगर सबसे अच्छे अगर प्रमोशन है किसी पोस्ट के अंदर तो वो आपका points man है। और अगर आपको points man की जॉब मिली है दोस्तों तो आप बहुत ही लकी हो, एक तरह से आप यूँ मान सकते हो, क्योंकि इसमें जो है आप बहुत जल्दी जो है यहाँ पे ग्रुप सी के अंदर किसी अच्छी पोस्ट पे आप निकल जाओगे। अब दोस्तों अपन बात कर लेते हैं अपने टॉपिक के ऊपर कि आपका जो है duty our जो है 48 घंटे कब करना होगा यहाँ पे पर वीक। तो देखिए दोस्तों, आपके station यहाँ पे अलग-अलग टाइप के होंगे, जहाँ पे वर्कलोड थोड़ा ज़्यादा रहेगा वहाँ पे आपकी duty रहेगी 8 घंटे पर डे के हिसाब से। तो 8 घंटे की जब duty रहेगी तो आपको यहाँ पे 6 दिन duty करनी होगी और एक दिन आपका जो है वीकली रेस्ट रहेगा। ये कंफर्म नहीं है कि आपको जो संडे को रेस्ट मिले, मंडे को रेस्ट मिले, कोई सा भी एक दिन आपके यहाँ पे फिक्स हो जाएगा कि उस दिन आपको यहाँ पे रेस्ट दिया जाएगा। वो संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे कुछ भी हो सकता है। कहने का मतलब 7 दिन में से एक दिन आपको मिल जाएगा। तो इस केस में आपको आपके, अ, 48 आवर्स आपकी duty यहाँ पे बनेगी। और दोस्तों 8 घंटे वाला जो roster होता है उसमें अगर आप 8 घंटे की जगह किसी दिन अगर 12 घंटे की duty अगर आप करते हो तो यहाँ पे आपको 4 घंटे का over time मिलेगा। और आपकी जो इनिशियल over time की जो रेट है दोस्तों वो 200 से 250 रुपये पर आवर के हिसाब से है।
यानी कि आप जो है चार घंटे का यहाँ पे over time जो कर लेते हो वो आपकी पूरे आठ घंटे की जो duty बनती है उसका लगभग बराबर सही होता है। कहने का मतलब ये चार घंटा over time जो आपने किया इसका जो पेमेंट आएगा वो आपकी एक दिन की जो salary होती है लगभग उसके बराबर होता है। क्योंकि आप देखिए अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ दो सौ ढाई सौ रुपये आपकी ओटी की पर आवर की रेट होती है। तो कहने का मतलब आठ सौ से हज़ार रुपये जो है आप यहाँ पे over time कमा लेते हो चार घंटे का, और आठ सौ से हज़ार ही आपकी जो है पर डे की salary यहाँ पे बनती है। तो कहने का मतलब आपने जिस दिन आठ घंटे की जगह बारह घंटे duty कर ली है तो वहाँ पे आपका उस दिन की salary एक तरह से मान सकते हो कि आपकी डबल हो गई है। तो इस प्रकार आपका over time यहाँ पे बनता है। और दोस्तों यहाँ पे आठ घंटे वाला जो Duty Roster होता है इसमें जैसे कि बड़े जंक्शन station हो गए, या पे जहाँ पे शंटिंग वगैरह काम चलता है, जैसे मैं गंगानगर मेरी पोस्टिंग थी पाँच साल, तो वहाँ भी points man का जो roster था वो आठ घंटे ही था। स्टाफ की शॉर्टेज होने की वजह से वहाँ पे points man उन्होंने काफ़ी लाखों रुपए का ओटी वहाँ पे कमाया है, पूरे पूरे महीने over time चलता है। तो उनकी जो salary है वहाँ पे लगभग पचास साठ हज़ार से कम किसी भी points man की नहीं आती है दोस्तों। तो वहाँ पे बहुत अच्छा खासा over time बनता है। और अगर आपको over time चाहिए, यानी कि अगर आपको over time कमाना है तो आप किसी जंक्शन station पे या फिर जो है किसी आठ घंटे जहाँ पे Duty Roster हो वहाँ पर लगिए, वहाँ पे जब भी आपकी duty बारह घंटे होगी तो आपका जो वहाँ पे over time बन जाएगा और बहुत अच्छा खासा over time मिलता है आपको railway के अंदर। और आप over time के साथ साथ में अगर नाइट duty भी करते हो तो आपको नाइट allowance भी यहाँ पे दिया जाएगा दोस्तों। तो ये हो गया आपका अड़तालीस घंटे आपको जो है पर वीक duty कौन से station पे करनी है, जहाँ पे सी roster होगा, आठ घंटे का Duty Roster आपका होगा। और वो ऐसे station होते हैं जहाँ पे वर्कलोड थोड़ा ज़्यादा होता है, थोड़ा बिजी रहोगे आप, शंटिंग वगैरह काम वहाँ पे चलता रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं सेकंड टाइप के station की, कि जो है यहाँ पे आपका जो एक, एक station ऐसा भी होगा जहाँ पे आपको duty ही रोस्टरी जो है बारह घंटे होगा। यानी कि अगर आप उस वहाँ पे बारह घंटे Duty Roster है और आप बारह घंटे duty कर रहे हो तो उसमें आपको over time कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे जो Duty Roster होता है वो होता ही बारह घंटे का दोस्तों। तो इस प्रकार वहाँ पे आपका ये जो Duty Roster है बारह बारह घंटे चलता रहेगा, छः दिन तक आप बारह घंटे करोगे फिर आपको रेस्ट मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों बारह घंटे का जो roster होता है उसमें कहीं जगह पे आपको छः दिन करना होगा, एक दिन का रेस्ट मिलेगा, किसी जगह पे आपको पाँच दिन duty करनी है और दो दिन का आपको रेस्ट मिलेगा। तो ये जो रेस्ट का वेरिएशन है ये क्यों आता है? कहीं पे एक रेस्ट मिल रहा है जबकि Duty Roster जो है बारह घंटे का ही है, कहीं पे दो रेस्ट मिल रहे हैं उसी बारह घंटे के Duty Roster में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है जैसे कि बहुत सारे station ऐसे होते हैं जहाँ पे points मैनों के quarter नहीं होते हैं, और बहुत सारे station जो होते हैं जहाँ पे points मैनों के quarter होते हैं। तो देखिए जहाँ पे points मैनों के quarter होते हैं station के ऊपर, तो वहाँ पे आपको सिक्स डे वीक करना होगा। अगर आप बारह घंटे के Duty Roster में हो तो सिक्स डे वीक आपका रहेगा यदि आपके station पे points मैनों के quarter होते तो। अब आप बोलोगे कि सर क्या points मैनों के quarter नहीं होते क्या स्टेशनों के ऊपर? तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे सभी स्टेशनों पे points मैनों के quarter नहीं होते हैं, ये कोटे के होते हैं। जैसे कि अभी हमें यहाँ इसमें जयपुर से अजमेर वाले सेक्शन में काम कर रहा हूँ, तो इसमें ऑपरेटिंग के जो quarter होते हैं बहुत सारी जगह नहीं होते हैं। जैसे कि गेगल में कोई ऑपरेटिंग का नहीं है, लाडपुरा में कोई ऑपरेटिंग का यानी points man और स्टेशन मास्टर का quarter नहीं है, साकुन के अंदर है कुछ दो तीन quarter है। और दोस्तों सभी स्टेशनों पर जो होते हैं गैंगमैनों के लगभग सभी station पर quarter होते हैं, लेकिन points मैनों के और स्टेशन मास्टर वगैरह के सभी स्टेशनों पर नहीं होते हैं। तो जहाँ पे quarter नहीं होगा ऐसे स्टेशनों पर आपकी जो duty रहेगी, आपकी duty रहेगी यहाँ पे फाइव डे वीक रहेगी, यानी आपको जो है साठ घंटे ही duty करनी है बारह घंटे के हिसाब से। जैसे कि आप बारह घंटे का Duty roster है और पाँच दिन आपको duty करनी है, तो यहाँ पे इस प्रकार आपकी जो duty बनेगी वो साठ घंटे की ही बनेगी। और ये साठ घंटे की duty वहाँ बनेगी दोस्तों जहाँ पे आपका पुल का quarter नहीं होगा, आप किसी प्राइवेट मकान में रह रहे होंगे या आसपास के किसी गांव से आप अप डाउन कर रहे होंगे, railway आवास आपके पास नहीं होगा, railway आवास आपको मिलेगा ही नहीं और आपका quarter वहाँ पे होगा ही नहीं। इस केस में आपको यहाँ पे दो दिन का रेस्ट दिया जाएगा, पाँच दिन आपसे duty ली जाएगी। तो ऐसे स्टेशनों पे आपकी duty जो होती है एक वीक में साठ घंटे आपको duty यहाँ पे करनी होगी। I hope दोस्तों ये जो आप बात मैं समझा रहा हूँ आप समझ पा रहे होंगे कि सीधा सीधा मतलब ये है कि जहाँ पे quarter नहीं होगा railway में, जैसे कि points man के कोटे का quarter नहीं होगा, वहाँ पे 12 घंटे के Duty roster में आपको ओनली पाँच दिन duty करनी है, बारह बारह घंटे, और दो दिन आपका यहाँ पे रेस्ट रहेगा। अब आप कहोगे कि सर हम जो है बारह घंटे duty कर रहे हैं तो क्या हमें over time मिलेगा क्या? तो बिल्कुल आपको over time यहाँ पे नहीं मिलने वाला दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो Duty roster होता है वो बारह घंटे का ही होता है और यहाँ पे वर्कलोड थोड़ा कम होता है, इसलिए आपको बारह घंटे यहाँ पे duty करवाई जाती है। इसमें आपको बीच बीच में एक एक दो दो घंटे का मार्जिन मिलता रहता है, काम कोई खास यहाँ पे नहीं होता है। इसके बाद दोस्तों एक होता है तीसरे टाइप का कि सर बहत्तर घंटे duty हमें कब करनी होगी। अब देखिए दोस्तों, जैसे कि बारह घंटे का Duty roster है और आपके station पे आपके पुल का जो है quarter भी बना हुआ है, आपको quarter भी अलॉट हो रखा है। इस केस में आपको बारह घंटे की जो duty है वो पूरे छः दिन होगी देनी होगी। तो इस प्रकार आपको बहत्तर घंटे की duty यहाँ पे आपकी बन जाती है। तो इस प्रकार आपकी जो duty है बहत्तर घंटे बन गई, यानी कि आपका station पे अगर आपका quarter होगा और आपका बारह घंटे का Duty roster है तो फिर जो है आपको यहाँ पे डबल रेस्ट नहीं दिया जाएगा, ओनली सिंगल रेस्ट आपको यहाँ पे दिया जाएगा। और इस केस में आपको बारह घंटे पूरे छः दिन करने हैं duty और बहत्तर घंटे आपकी duty यहाँ पे पर वीक हो जाती है। अब आप कहोगे कि अब सर जो बारह घंटे में Duty roster अगर हम कर रहे हैं तो फिर हमारा over time कभी बनेगा ही नहीं क्या? तो बिल्कुल आपका over time भी बनेगा दोस्तों। वो कैसे बनेगा देखिए, जैसे कि अभी अपन ने बात की कि जहाँ पे साठ घंटे का जो Duty roster है पर वीक, तो वहाँ पे जो होता है आपको दो रेस्ट दिए जाते हैं एक सप्ताह के अंदर। लेकिन स्टाफ की शॉर्टेज होने की वजह से आपको यहाँ पे एक ही रेस्ट मिल पाता है और कई बार तो ऐसा होता है कि आपको एक रेस्ट भी यहाँ पे नहीं मिल पाता है। तो आपके जो दो रेस्ट सस्पेंड होंगे दोस्तों, या कम से कम जो है आप एक रेस्ट तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपका सस्पेंड होता ही होता है, जहाँ तक मैंने लोगों से पता किया दो रेस्ट प्रॉपर किसी को मिल नहीं पाते। तो एक रेस्ट आपका बारह घंटे का जो यहाँ पे सस्पेंड हुआ है तो इस बारह घंटे का आपको over time मिलेगा, यानी आपने रेस्ट के दिन बारह घंटे duty कर ली उसका आपको over time मिलेगा।
दो रेस्ट मिल रहे थे आपको, एक रेस्ट को आपने duty कर ली और एक रेस्ट आपने ले लिया, तो आपकी जो है बारह घंटे यहाँ पे over time बन गया। तो पूरे महीने में जो है आपकी चार duty ऐसे हो जाएगी बारह बारह घंटे की, तो फोर्टी एट आवर्स का आपका एक महीने का over time बन जाएगा, जो कि बहुत अच्छी खासी अमाउंट आपकी यहाँ पे बनने वाली है। सात से आठ हज़ार या दस हज़ार के करीब आपका यहाँ पे over time पर मंथ बनता रहेगा दोस्तों। अब दोस्त बोलेंगे कि सर हमारा जहाँ पे एक ही रेस्ट मिलता है हमें, वहाँ क्या होगा बारह घंटे में? तो देखिए कई बार ऐसी परिस्थिति होती है कि वहाँ पे स्टाफ वहाँ पे शॉर्टेज होता है, तो जहाँ पे एक रेस्ट मिलता है वो भी आपका सस्पेंड कर दिया जाता है। हालांकि दोस्तों ऐसा बहुत रेयरली होता है, जहाँ पे आपका बारह घंटे का Duty Roster है और आपको सिक्स डे भी करना हो रहा है duty, तो फिर आपका over time थोड़ा चांसेस कम होते हैं। लेकिन फिर भी अगर कभी आपका रेस्ट सस्पेंड हो जाता है तो उस दिन का बारह घंटे का आपको यहाँ पे over time दिया जाएगा। तो इस प्रकार बारह घंटे वाले Duty Roster होते हैं, उनमें भी आप over time कमा सकते हो। यही सारी कुछ जो है आपकी points man के Duty Roster के बारे में जानकारी थी। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए किसी भी फील्ड से रिलेटेड, railway के किसी भी जॉब के बारे में, तो आप कमेंट जरूर कीजिए, मैं उसको आपको पर्सनल रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा, या फिर जो है मैं इसके ऊपर इंडिविजुअली एक वीडियो बना दूंगा। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप सभी लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए, तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। Thank you.